इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Ephetra SB50 capsule antifungals नामक दवाओं के समूह से संबंधित है. यह कवक को बढ़ने से रोकता है और इसका इस्तेमाल मूह, गले, योनी और शरीर के अन्य हिस्सों के infection के इलाज के लिए किया जाता है, जिसमें नाखूनों और पैर के अंगूठे भी शामिल हैं. यह fungal cell membrane को नश्ट करके कवक को खत्म करता है. इसे साबुत निगलना चाहिए और भोजन के साथ लिया जा सकता है. अधिक्तम लाब प्राप्ट करने के लिए दवा को सटीक अंतरालों के बाद ले तथा prescription पूरा होने तक इसे लेते रहें. भले ही आपके लक्षन कुछ दिनों के बाद सही हो जाएं. अगर आप इलाज को बहुत जल्द रोकते हैं तो infection वापस आ सकता है और अगर आप खुराक लेना भूल जाते हैं तो आप अपने संक्रमन का जोखिम बढ़ा सकते हैं जो की आगे के इलाज के लिए प्रतिरोधक हैं. अगर आपका संक्रमन ठीक नहीं होता है या स्थिती औ और खराब हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं. इस दवा के सबसे आम साइड एफेक्ट में मिचली आना, जुकॉम, खांसी, धुंधली नजर और महवारी से संबंधित समस्या शामिल हैं. आप इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीकों के बारे में अपने ड अगर आप गर्भवती हैं या गर्भवती हो सकती हैं तो इसे न ले, जब तक आपका डॉक्टर आपको इसे लेने के लिए नहीं कहता. अगर आपको कभी भी होट फेलियर, कमजोर इम्यून सिस्टम, यानि की ही डर सहित, किड्नी संबंधी समस्याएं या त्वचा का पील पड़ना, यानि की पीलिया, जैसी लिवर की समस्याएं हुई हैं, तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें. हो सकता है यह दवा आपके लिए उचित न हो, अगर आपका इलाज एक महीने से अधिक समय के लिए हैं, तो आपका डॉक्टर आपके रक्त का परीक कौन पर क्लिक करें, और All Notification को क्लिक करें, धन्यवाद.